हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani total gas की, और यहाँ पर अभी देखें तो एक परसेंट के आसपास की गिरावट के साथ कामकाज हो रहा है। सबसे पहले अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर दोस्तों, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि अगर आप देखें तो अगर आप ज़्यादातर क्योंकि मतलब कि अगर आप सर्च करके जो है वीडियो देखते हैं तो मतलब कि उससे ज़्यादा अच्छा है कि आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब जब आप करते हैं और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करते हैं तो जब हम नई वीडियो अपलोड करते हैं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको जो है तुरंत ही मिल सकती है। तो सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है, क्योंकि इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। यहाँ पर जो है आगे हम देखेंगे, इसने जो है वो क्लैरिफिकेशन दिया है जो यूएस की जो न्यूज़ आई थी उसके ऊपर, तो वो हम देखेंगे। परसों जो है देर शाम को वो न्यूज़ आई थी, इसने जो है वो क्लैरिफिकेशन दी थी, इसलिए वो रह गया था। पहले तो यहाँ पर देखें तो टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकता है, उसके ऊपर भी हम देखेंगे। ये जो ट्रेंड लाइन है आज भी अगर आप देखें बिल्कुल उसी लेवल के आसपास इसने जो है वहाँ पर हाई बनाया, यहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है और ये अभी थोड़ा सा कंसोलिडेशन मोड में है ऐसा लग रहा है, क्योंकि एक तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर जो है बाजार का इफेक्ट है, बाजार के अंदर अभी प्रेशर है। और कई बार हमने बात की, आप हमारी एक्यूरेसी को देख सकते हैं, बाईस हज़ार दो सौ पच्चीस ये लेवल जब तक निफ्टी पार नहीं करता तब तक निफ्टी के अंदर ज़्यादा तेज़ी नहीं आ सकती, मैंने बोला था, और वहाँ से ही प्रेशर इसके अंदर देखने को मिल रहा है। साथ साथ कल भी हमने चर्चा की थी इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास, वो भी एक अच्छा खासा सपोर्ट है, कल वो सपोर्ट भी तोड़ा, आज वहीं पर इसने रजिस्टेंस लिया है निफ्टी की बात करें तो। तो फिलहाल अभी मार्केट का प्रेशर है, इसका इसके ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है, साथ साथ वो जो न्यूज़ आई थी उसका भी इफेक्ट कहीं ना कहीं इसके ऊपर पड़ रहा है ऐसा लग रहा है। क्योंकि अगर यहाँ पर आप देखेंगे पिछले शुक्रवार को ही एक ब्रेकआउट देने की कोशिश थी और ब्रेकआउट हो भी सकता था अगर ये सब कुछ नहीं हुआ होता तो। फिलहाल तो यहाँ पर यही लग रहा है, चार दिन से लगातार ये ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है और ब्रेकआउट हो भी सकता है अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो। क्या पता कभी भी मतलब कि ब्रेकआउट अगर होना है तो मतलब कि हो सकता है, क्योंकि अभी इसके पास ही है ये ट्रेंड लाइन के आसपास। आज अगर देखें आगे, पहले तो कारोबार की बात कर लेते हैं। तो अभी ग्यारह बजे के आसपास का अपडेट है, सवा दो लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है इसके अंदर, ठीक ठाक डिलीवरी उठी, बहुत ज़्यादा नहीं बहुत कम नहीं। अब यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इसको अठारह तारीख को ये देर शाम की ये जो है ये रिपोर्ट थी। क्या है इस रिपोर्ट के अंदर वो हम यहाँ पर देख लेते हैं कि न्यूज़ क्या थी, आ, मतलब कि क्या इस इन्होंने जो है अपडेट दी थी कि this is in the relation the article title, और ये इसके बारे में है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं stated that it has not receive any notice from the Department of Justice of US in respect of allegation reference to in this, uh, this said articles. The company stated that the report is false. तो इनको कोई नोटिस नहीं मिली यहाँ पर, I think यही बात हो, हो रही है, मतलब इस कंपनी को Adani total gas की बात करें तो। और इसके ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बनाया है, कल देर शाम को वो वीडियो थी, अगर आपने अब तक नहीं देखी तो वो वीडियो देखे ज़रूर, अदानी ग्रीन एनर्जी के बारे में है वो ज़रूर देखे। दूसरी सारी कंपनियों ने मतलब कि ये इस तरीके से क्लियरिफिकेशन दिया है, तो इसको आप देख सकते हैं, चाहे तो वीडियो को पॉज कर कर भी पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं, मतलब कि कहने का मतलब है कि वो जो न्यूज़ थी यूएस के ऊपर की जो इन्वेस्टिगेशन की न्यूज़, तो इस कंपनी का कहना है कि इसको इसके ऊपर जो है कुछ मतलब कि नोटिस अब तक नहीं मिला है। और ये इसका क्लेरिफिकेशन इन्होंने दिया था अठारह तारीख को, वो भी देर शाम को, वो तब रह गया था, इसलिए इस वीडियो के अंदर हमने कवर कर लिया इस टॉपिक को, क्योंकि इसके ऊपर हमने जो है कुछ रिक्वेस्ट आई थी कि उसके ऊपर भी चर्चा करें। फिलहाल हम देखें यहाँ पर ये जो तेज़ी के ऊपर हमने चर्चा की थी शनिवार को ही कि करेक्शन आने की संभावना थोड़ी सी कम लग रही है, और करेक्शन आता भी है तो वो नीचे से बाउंस बैक भी अच्छा खासा आ सकता है। नौ सौ रुपये के आसपास का जो एक अच्छा सपोर्ट इसको मिल सकता है, बिल्कुल वही हुआ, यहाँ से इसने सपोर्ट भी लिया। लेकिन हाँ, तेज़ी के ऊपर जो है थोड़ी सी ब्रेक लग सकती है, और बिल्कुल अभी यही चल रहा है, कंसोलिडेशन मोड में चल रहा है, क्योंकि यहाँ पर इसने ब्रेकआउट देने की कोशिश की पिछले चार दिनों से वही चीज़ यहाँ पर चल रही है। आज भी जो है वहाँ पर इसने हाई बनाया इस ट्रेंड लाइन के आसपास, और ये ट्रेंड लाइन कौन सी है, लोअर हाई की ट्रेंड लाइन है। जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप देखें तो जो हाई है वो लो बनता जा रहा है पिछले हाई से, ऊपर जाने की कोशिश हो रही है। इंट्राडे में तो गया था, लेकिन शुक्रवार को भी इसी लेवल के आसपास इसने क्लोजिंग दी है। तो टेक्निकल चार्ट जो है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। साथ साथ पंद्रह मिनट का चार्ट हम देख लेते हैं। तो आज के दिन क्या हुआ, तो सवेरे ही एक अच्छी खासी तेज़ी दिखाने की कोशिश की, लेकिन वापस से नीचे आया। यहाँ पर भी आज भी थोड़ा सा जो है बाजार का प्रेशर इसके अंदर बना हुआ है, इसी वजह से कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आज भी थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन नीचे में वॉल्यूम भी अगर देखेंगे थोड़ा सा कम यहाँ पर दिख रहा है कल के मुकाबले, एक फॉलो अप बाइंग नहीं आ पा रही। साथ साथ अगर देखें कई लोग इसके अंदर जो है इंट्राडे प्लेयर्स भी हो सकते हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं। शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स का मतलब होता है पोजिशनल कॉल, मतलब कि पाँच दिन से लेकर पंद्रह दिन के ट्रेडिंग भी कई लोग लेते हैं। तो उनको मैं जो है मैं बता दूं कि यहाँ पर अभी देखें जब एक तो हम मतलब कि अगर ट्रेड लेते हैं तो स्टॉप लॉस का इस्तेमाल हमेशा करना चाहिए। साथ साथ अगर छोटे छोटे ट्रेड लेते हैं तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है। और साथ साथ अगर थोड़ा थोड़ा करके खरीदना, थोड़ा थोड़ा करके बेचना, ये भी एक अच्छी जो है रणनीति हो सकती है, एक यूजफुल स्ट्रेटेजी हो सकती है। उसके रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है वो काफ़ी बेहतर रह सकता है। और एक चीज़ है कि इंट्राडे हो या फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग हो, उसके अंदर भी खरीद, जैसे हम खरीदने के बाद, बाय करने के बाद जो है हम पेशेंस रखते हैं सेल करने में, जब अच्छा प्राइस आता है तब जो है हम बेचते हैं। उसी तरीके से एक चीज़ है कि खरीदने से पहले भी जो है थोड़ा सा पेशेंस रखें तो वो भी एक अच्छी एक जो है एक यूजफुल स्ट्रेटेजी रह सकती है। मतलब कि जब हमको लगे खरीदना, मतलब कि अगर खरीदना है तो जब हमको लगे कि हाँ यहाँ पर खरीदना चाहिए तब खरीदे तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है। खरीदने से पहले भी थोड़ा सा वेट करें तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है, या फिर थोड़ा थोड़ा करके खरीदते हैं और थोड़ा थोड़ा करके बेचते हैं तो वो एक यूजफुल स्ट्रेटेजी रह सकती है। जैसे कि अगर देखें या तो ये कुछ ब्रेकआउट दे दे, कुछ लेवल को पार कर दे जो रजिस्टेंट है तब खरीदना है तो खरीद सकते हैं, या फिर कोई सपोर्ट के आसपास आए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तब खरीदते हैं विथ स्टॉप लॉस, तब एक मतलब कि एक अच्छा रह सकता है, ऐसा नहीं यहाँ पर मुझे लग रहा है। या फिर कुछ ब्रेकआउट दे दे कुछ लेवल को, उसके बाद खरीदते हैं और उसके नीचे का स्टॉप लॉस रखते हैं, तो वो जो है एक यूजफुल जो है स्ट्रेटेजी रह सकती है। और इसीलिए हम कई बार कहते हैं कि वीडियो को स्किप मत करा करें, पूरा वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि कहीं जो है एक अच्छी जानकारी आपको मिल सकती है। आगे देखते हैं वीकली चार्ट के ऊपर, तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो जैसे कि ये नाइन वीक का मूविंग एवरेज जो है इसको इसने तोड़ा है, इसके ऊपर निकल जाए, अब दो दिन बाकी है इस हफ्ते में, तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है। नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास का प्राइस है। क्यों ऐसा लग रहा है? क्योंकि ये जो तेज़ी आई थी उसके बाद पहली बार पिछले हफ्ते इसके नीचे इसने क्लोजिंग दी थी।
डेली चार्ट के ऊपर देखें तो ये दोनों ही मूविंग एवरेज जो है अभी ये हर्डल बनी हुई है। पहले जो है वीकली चार्ट के ऊपर ये 50 वीक का मूविंग एवरेज और 200 वीक का मूविंग एवरेज बड़ी बड़े हर्डल थे, वो जो है एक हज़ार और पचास और ग्यारह सौ रुपये के आसपास थे। अभी ये जो है शॉर्ट टर्म की बात करें तो अभी ये हर्डल बने हुए हैं, क्योंकि पहले ये सपोर्ट थे, अब ये रजिस्टेंट बना हुआ है और इसको पार कर सकते हैं अगर सब कुछ बढ़िया रहता है, या तो मार्केट का साथ अच्छा रहता है, स्टेबल हो जाता है मार्केट, या फिर कुछ अच्छी वो जो क्लेरिफिकेशन वाली न्यूज़ है, मतलब कि वो कुछ अच्छी न्यूज़ आ जाए। अब फिलहाल देखें डेली चार्ट के ऊपर तो यहाँ पर बोलिंजर बैंड को लगाया है तो नीचे में नौ सौ रुपये के आसपास अभी भी इसका जो है सपोर्ट इसके अंदर जो है दिख रहा है, रजिस्टर हज़ार रुपये के आसपास, मिडल लाइन और निचली लाइन इसको आप देख सकते हैं। इस दोनों के बीच में अभी ये फंसा हुआ है, मिडल लाइन के बीच में और निचली लाइन। मिडल लाइन को क्रॉस करता है तब ये ग्यारह सौ तक जा सकता है। इसके ऊपर की जो लाइन है वो ग्यारह सौ रुपये के आसपास अभी तो फिलहाल यही दिख रहा है। यहाँ पर अभी देखें डेली चार्ट के ऊपर तो एमएससीडी के अंदर आज हल्की सी जो है मतलब कि एक न्यूट्रल कंडीशन लग रही है। कल का जो बार था वैसा ही बार आज बना है। यहाँ पर अभी देखें आरएसआई को, ये जो है काफ़ी यहाँ पर इंटरेस्टिंग लग रहा है, वापस से इकतालीस के आसपास पहुँच चुका है, नौ सौ अड़तीस का प्राइस है। अगर ज़्यादा गिरावट आती है थोड़ी सी, मतलब ज़्यादा का मतलब यहाँ तक का जो इस ये इसने लो बनाया था वहाँ तक जाता है तो वापस से बाउंस बैक आने की संभावना इसके अंदर रह सकती है, क्योंकि वो तब जो है आरएसआई काफ़ी हद तक नीचे चला गया था, चौबीस के आसपास गया था, उसके बाद अच्छा खासा बाउंस बैक आया था, साढ़े आठ सौ रुपये से बढ़कर ये सीधा सीधा हज़ार रुपये के आसपास गया था। और फिबोनाची का रिट्रेसमेंट ये भी काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं, ये हमारे नए व्यूअर्स के लिए है, इसीलिए सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगे। और यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो तेज़ी आई थी उसके रिट्रेसमेंट है, प्राइसेस के अंदर थोड़े से डिफरेंस यहाँ पर हो सकते हैं। अब इसके अभी जिस प्राइस के ऊपर है इसके जितने भी नीचे के प्राइस है वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है, जैसे कि ये 900 के आसपास, उसके बाद 810 के आसपास। 810 तो काफ़ी दूर है, फिलहाल हम उसकी बात नहीं करेंगे, लेकिन ये नौ सौ रुपये के आसपास का जो सपोर्ट है वहाँ पर इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। और इसके जितने भी ऊपर के प्राइस है वहाँ पर इसको रजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है, जैसे कि ये कल भी जो है ये नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास वहाँ पर इसने रजिस्टेंस फेस किया था और वहाँ पर ट्रेंड लाइन का जो थी उसका भी वहाँ पर रजिस्टेंस अभी भी बना हुआ है। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने हाई बनाया था वीकली चार्ट की अगर बात करें तो। और अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। आज की अगर ट्रेडिंग रेंज की बात करें, क्योंकि आज जो है मामला एकदम से ठंडा पड़ा हुआ है, मतलब कि ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो है अभी ये ठंडा पड़ा हुआ है। तो अभी देखें तो यहाँ पर नीचे में जो है नौ सौ बीस रुपये के आसपास की रेंज और ऊपर में देखें तकरीबन जो आज का हाई बनाया था उसी लेवल के आसपास, यानी कि नौ सौ पचपन, नौ सौ साठ रुपये के आसपास की ये रेंज जो है देखने को मिल सकती है। और अब इसके जो है सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं, वापस से समरी कर लेते हैं। नौ सौ चालीस का प्राइस है तो यहाँ पर अभी देखें और एक पहले तो इसका जो सपोर्ट दिख रहा है, जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो 930, उसके बाद देखें तो 920 रुपये का जोन, और उसके नीचे जो है 900 रुपये, उसके नीचे जो है 875 से 850 का जोन। और ये हम बात कर रहे हैं शॉर्ट टर्म की। रजिस्टेंट की बात करें, बाउंस बैक आता है तो पहला रजिस्टेंट तो यहाँ पर यहीं दिख रहा है ट्रेंड लाइन का, क्योंकि वहाँ पर इसका रजिस्टेंट है नौ सौ साठ रुपये। उसके बाद देखें तो तकरीबन जो है नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास का जोन, उसके ऊपर जो है हज़ार रुपये का जोन। तो ये अभी इसके रजिस्टेंट दिख रहे हैं हज़ार से एक हज़ार बीस का जोन। ये लेवल अगर ये पार कर दे, क्योंकि पहले जो है ये नौ सौ अस्सी से एक हज़ार बीस, ये इस लेवल के ऊपर काफ़ी बार इसने सपोर्ट दिया था, इसको तोड़े तब इसके ये वापस से ग्यारह सौ और उसके बाद इसके भी ऊपर जाने की इसकी संभावना रह सकती है।
तो शाम को इसके ऊपर हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो जरूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.